नए आप से लोग का प्रदीफ सर्कान वस्कार आप से दोस्तों का हमारी यूट्यूब चैनल प्रदीफ सर्विलेंट इपिडी में मैं सागत है जो लोग अभी बिन नए हैं चैनल को सब्सक्राइब कर ले और विलागीं को जरूर दबा दें ताकि हमारे हर वीडियो का मोटि की चर्चा करने चलए हैं है और क्यों एंड क्यों और नोग चर्चा करेंगे इसके बाद ऑना पर चाहरेंगे तो घं़न में क्या होता है एक ही प्रकार का कुष्च्टा के', कई त्रिके कुष्टा है तो नए पुराने सारे कोश्चनों को मैं इसमें इंक्लूट करूंगा जैसा कि आप जानते हैं कि घर में जो कुश्चन कुछ आते हैं बड़े घर को छोटे चोटे घरों में काटना उसके बाद घर के सताओं पर रहां बताना कि जाने के बारे में चाहेंगे अगर्फनेशन बताना चाहेंगे ऑसी लंबाई चोड़ाई और उचाई ति बराबर या समान होती है ऊसी को बना चाहते हैं जैसा कि ऑगर आक्सका चित्र बना चाहते हैं और आक्सकली का सकते हैं इस तरहीं के ऐए करद्रक्ण कहले को इस अब देखें कि कौन प्वारय जो रही है विए लइंगे और आप्我 ल είकि ये भी उचाहिए इसका मतलब लंबाई, चोडाई, उचाहिए तीनों भराबन होती हैं उसी को हम किया बोलते हैं घन बोलते हैं और घन में क्या चीजे हमेशा होती हैं इसैश्कों भी आप जक कहते हैं इसका मतलब घहन में क्या होते हैं सदयों कुल सता अगर देखेंगे यहां पर घ्रल्प त्वांड होते हैं 6 होताक और State कौं ओपर नीचे लबट आइट आंपने सांवने और फीछ तो उल्फ वह गया नेचे हो गया दाय हो गया लाइं हो गया कू opener आफेया पीछे हो गया तो के सकते हैं किल कुल कई सकते हैं सता को सर्फेस बोलते हैं जानतर ही तोतल किनारे कितने होते हैं सोफ गता रहा है कितने मतलब कालवा से इसका तो मतलब घर में तीने ही चीज़े आपको जाना है सता किनारा और किया होता है तो कौन टोटल यहां बता भी दे रहें किसको सता बोलते हैं किसको किनारा बोलते हैं तो आप सभी लोग जानते रहेगा तो यह दिख रही है सता आपके दिख रही है सर्फेस है और आप देखेंगे यह कोना आपका है यह भी कोना है यह भी कोना जो गोल गोल मनाया थी यह क् और यह आपका है लाइन दिख रहा है क्या है किनारा किनारा भी कह सकते हैं किनारा या तो अब इसमें हमको क्या करना है यह देखना है कि कहां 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 होते हैं 8 कौन, कोने कहां पर हैं, 6 सत्य हैं कौन हैं किनारे बारा कौन हैं तो आप सबी लोग जाने ज़ेगा तो आठ मैंने गोला टाइप में बनाया हुगा रहे हैं चोटा-छोटा यह 8 टोटल आपका दिख रहा है यही 8 क्या है आपकी कोने हैं और कोने का निर्मार हमेशा तीन सताओं के मिलने से होता है। किसी बगती ने आप से पूछ लिया कि कोना किसे कहते हैं तो कहेंगे जहां पर भी तीन सताओं मिले जाती हैं उसी को हम कोना कहते हैं। जैसे कमरे में भी आप हैं तो दो दीवार मिलती हैं एक जमीन मिलती हैं ये ज़का फिर दोस्तों अब उसकी हम किनारे के बात करते हैं इसका वकलाबाब आठ पूने तो होगे किनारे अगर देखें तो बारा किनारे टोटल है अर्थात लाइन आप देखेंगे एक दो तीन चार पांच छे साथ आठ नौ दस यह बीच में 11 हो गया और यहां पर यह बारा तो टोटल किनारे को हैं बारा किनारे हैं चार ऊपर होते हैं आप किसी कमरे में खड़े हो जाइए उसमें देखें कि चार ऊपर किनारे टोटल होते हैं चार नीचे किनारे होते हैं और चार खड़े होते हैं इसका मतलब यह जो खड़ा हुआ आपका है विए चार आपका है बागी चार ऊपर दिख रहा है इस तरीके स और चार नीचे डिखाना है इस तर्री कि फ़ांकी चार फ़ड़ें टो उसके बार तीन चार टूल चार खड़ें हैं एक दो तीने चार बाकि आप देख रहे हैं एक दो तीन चार अच्छार खड़ें हैं दो तीं तुंचाश्द ही और लोगा वटकी तो आपके कौनेंहों गएछैस्वर हूं को ठीज गुंध्य थोड़ा सा में अप्रूरा ID है जैसा कि दोस्तों आप सब्सक्राइब जानेंगे कि घन में आप भी आप मैथमेटिक्स में पढ़ेंगे मैंसुरेशन तो उसमें हम आपको भी स्तार्पूरोग सारी चीज़े बताएंगे वो टापिक्स अलग है मैंसुरेशन में आपका छेत्रुखल और आयतन समंदी कोशन लेकिन यहां पर दोड़ा सा अलग कोशन लेकिन सुत्रों का प्रेव होता है इसलिए तुमासा जानते रहेंगे जैसा कि आप जानते हैं घन का आयतन का मतलब होता है तीनों बुजाओं का गुड़नफल तो लंबाई चौड़ाई चाहितीनों समान होती इसलिए गुजा कि गया घन के एक सता का छेत्रफल अगर देखेंगे अगर किसी भी घन के एक सता पत्य है टूटल छे सते होती है जब के संपूर्थ संप्ष्ट का अर्था सभी सब्सक्राइब दोस्तों बहुत सरी स्टुडेंट से आप पूछेंगे घंड के वह क्रपिष्ट का चेतरफल बता है अर्था च्छत और जमीन को छोड़ करके तो च्छत और जमीन को छोड़ देते हैं इसी भी कमरे में तो चार दीवार होती है तो उन चारों दीवारों का च च्छत और जमीन पर शर्वेज होता है और क्या होता है दोस्तों अर्थात क्या होता है लंबाई के करणी में क्या रिखते हैं लंबाई मुगे सब यहां पर लंबाई चलाई चलाई तीलों समान है इसका मतलब हुजय सकते हैं करनी में 3a कोई भी अगर रूट में डबल बार होता है तो हमेशा एक बार बाहरा जाता है इतने सुत्रों का हम प्रियब करेंगे अब इसी में क्या होता है कभी रीफ कोई कोई बड़ा घन है उसको छोटे छोटे घनो की संख्या के लिए उसको भी सीख-षथ जैसा कि दोस्तों इन दो सूत्रों का भी प्रियोप करेंगे इनी से संबंदित हम आज कुस्टन्स बताएंगे जैसा कि आप देख रहे हैं कि छोटे गनों कोई बड़ा सा घन है उसको हमें कुछ नुपकुछ आगरती में चोटे-चोटे गनों में आगार दे रहा है तो हमको किकलेंगे चोटे जोटे गनों की संख्या कभी निकाला होता है था सकते हैं अर्थात किसी भी बड़े हें के माच 15 सेंटीमीटर हैशेट इसे 3 सेंटीमीटर वाले छोटी बराबर गहंग हों में कांथा जाता है तोम और होजां को टीन सेंटीमीटर हो तो पंद्रा में अगर हम तीन से डिवाइड करते हैं तो पांच बाज आएगा तो फाइव टैम्स जाएगा इसका मतलब पांच का अगर हम क्यूब कर देते हैं तो वा मैंडे 25 वा जाएगा तो फूटल छोटे गनों के संख्या हो जाएगी तो इस तरीके से आप कोस्ट्र को हम लगाएंगे और दुद्नीचे दिख रहा है आपका कि घंपो काटने की संख्या किसी भी घंपो काटने की संख्या अगर निकालना होता है इसका मतलब उसूत्र क जिससे उस व्यक्ति को कुछ आत्रिक्त मजदूरी प्राक्त होती है तो व्यक्ति को वास्तिक मजदूरी कितने मिलेगी तो इस तरीके कोश्चन आपके आएंगे इसमें प्रोटल तीन तरीकी कोश्चन बताएंगे तो सबसे पहला पॉइंट हम लोग पढ़ेंगे कि करता है जैसे का प्रयुसोटे को चोटे जोटेय हमें काको सबस्क्राइब हुआ है ऊधन है ृइं यृइंट कि स सब्सक्राइब काटा जाता है तो छोटे गनों की पुल संख्या बताईए तो इसका अतला हम टोटल नमबर आप लिटल क्यूब तो यह बराबर आप कहेंगे बड़ा ए बटे छोटा एक होल क्यूब है कि आप मौकी बीड़ा सकते हैं तो छे बार जाएगा तो तो दोसले डाएगे इसी तरीके से अगर हम यहां पर कह देते हैं कि किसी बड़े घंट के बुजा के माव किसी को चैंज कर देते हैं माल लेक्ते हैं आप पर 20 सेंटीमीटर है इसे हमने लिग दिया कि चार पुर्ष संक्या बताईए तो कुछ हाई करना है आप लोगों को दोस्तों 20 में अगर हम 4 से भार करेंगे तो कितनी बार देगा पांच बार देगा और पांच का अगर हम होई क्यों करते हैं कितना आएगा 125 शोटे दोस्तों इसी प्रकार से आपका अगर कि किसी बड़े घं के हुजा कीमा 12.5 सेंटीमीटर है इसे 2.5 सेंटीमीटर वाले चोटे-चोटे बराबर घंणों में काटा जाता है तो चोटे घंणों की कुल संख्या बताईए तो यहां भी आपको करना ग्याना दोस्तों कि 12.5 में हम 2.5 से भाग करेंगे तो पांच ही बा पांच करेंगे 125 आएगा क्लियर है लेकिन यहां पर कभी कभी दे देता है कि किसी बड़े घंण को छोटे-छोटे बराबर घंणों में काटा जाता है जिनकी कुल संख्या देता है जिस चोटे घंग के हुजा की माप देता है तो बड़े घंग की माप पूछ लेता है तो आपको फार्मुला यही रखना है कोई आलग नहीं रखना है तो उसमें के भी कुश्चन आए देखिए जैसा दोस्तों उसी में कुश्चन पूछ लेता है कि कि किसी बड़े घंग को पांच सेंटीमेटर वाले 343 शोटे-शोटे बराबर घंगों में काटा जाता है तो यहां पर बड़ा ए आपको बताना है छूटा एक अमान पांच दिया है और यह कितने का घंग है दोस्तों साथ का क्यूब है बराबर ए अपांच 5 यहां पर हो जा रहा है इसका होल क्यूब कर दिए अब दोनों तरफ घात तीन लगी है तो हम क्या करें कंपरीजन आप कि बड़े घंग को मान लते हैं क्या तीन सुभार चोटे बराबर में कटते तो और आ तको मांसोन थी आप ऑब ब्राबर परे ठोटाे एक अघ्खण फिक जरूर्ष नहीं हैाव पुरजन लंब्ला लगाए इसका मतलब घंवूल लिखकर बड़ा बटे चोटा यह को लिख कर सकते हैं ऐसे ही यहां पर लिख देते हैं दोस्तों कि किसी बड़े घंपो यहां लिख देते हैं आट संटीमीटर वाले कि 1331 चोटे बड़ाबर घंपों में काटा जाता है तो बड़े घंपोजा की माँ बताई यह का मतलब 1331 किसका क्यूब है दोस्तों 1331 का क्यूब है अपिर यहां पर बड़ाबर एंगे में कितना संटीमीटर आठ तो ग्यारा अठे में 88 संटीमीटर बड़ाबर बड़ा आजाए मतलब घंपोजा की माँ अठासी सेंटीमीटर थी जिसको आर सेंटीमीटर वाले काटेंगे तो ग्यारा गाइम्स होगा तो 1131 की होता है तेरा सरकते से इसी का जश्ट अपोजित ले सकता है आपका क्या यहां ने सकता है कि किसी बड़े घंप जिसकी भुजा की माँ लिख दिया यहां पर 18 सेंटीमीटर है और कर रहा है इसे टोटल 216 चोटे-चोटे घंपे काटा रहता है तो चोटे घंप के भुजा की माँ बताईगे तो इसका मतलब यहां पर आप क्या लिखेंगे दोस्तो छे का क्यूब होता है क्या 216 अब उसके बाद यहां क्या लिखेंगे आप 18 के बटे में छोटा है इसी पर हम लगा रहे हैं तो छे तरीक अथारा हो जाएगा ते बराबर निकल की कितना आएगा तीन आजाएगा इसी तरीके से अगर आप कर देंगता है किसी बड़े घंप कि बुजा की मान लेते हैं यहां पर लिख दिया मैंने कितना कि 30 cm है और इसे 125 चोटे-चोटे बराबर होनों में काटा जाता है तो छोटे इंगन के बुजा की महां बताइए तो आप लोग जानते हैं कि यहां बराबर बड़ा ए बटे छोटा है का होल क्यूब ले सकते हैं इसका क्यूब है दोस्तों पांच को क्यों है तैसा अलीव दिए अब यहां पांच को भी हटा देंगे पांच यहां पर बचेएं बड़ा एक अमाल कि तरह दिया हुआ है तो यह तो इब्दम से शिंपल टापिक्स है अब इसी में हम थोड़ा सा और कथेंग देखते हैं त सब्सक्राइब करना है कभी छोटे गनों ने कुछ संक्या पोछता है तो आपको पता है कि हमको बड़ा अर्था बड़े बुजा की माप और छोटे बुजा की माप दोनों हमें पता हो जाएगा तो अपने आप निकालेंगे कि यह कोशन पुण देखने में कटिन लग रहा नेकिन एकदन से एकजी है जैसा कि लेखा हुआ किसी बड़े घन के सवी सताओं का चेतरपल तेरा सो पचास सेंटीमीटर स्क्वार है इसे छोटे छोटे बराबर घनों में इस प्रकार काका जाता है कि छोटे घन के एक सता का सकता का चेतरपल जो च्प्न टो शोटे होत्या में जो घने कोशन वही सता है चेत्रप़ जो बाद दोनों से हम क्या करेंगे बड़ा यह चोटे जोटे घनों में कर चेतरपर स्क्राइब कर देते हैं यह दोस्तों 15 स्क्राइब कितना आभिया 15 सेंटेमीटर हमें बड़ा एक आमान प्राफ्त हो गया और आपका दिया हुआ है छोटे गन के सब्सक्राइब करेंगे जो भागफल आएगा उसी का क्यों करते हैं तो छोटे गनों पूल संख्या कितना निकल के आएगी कि पंद्रा प्रटें पांच का और क्यों करेंगे तो पांती पंद्रा तीन का क्यों करेंगे 27 शोटे गहें पर दोस्तों तो इस तरीके से कोशन कर लगाएंगे बस चेंजिंग करता है जैसे हम एक इसी में और आम कर देते तो सब कुछ तो वही रहेगा सिर्फ संख्या को बदलेगा जैसे किसी बड़े गन के सभी सताओं का चेत्रपल यहां तेरा सो पचास में लेका हुआ था तो माल लेते हैं सैंतीस सो पचास सेंटीमिटर स्कॉर लेती हैं इसे छोटे-छोटे बरावर गणों में इस परकार काटा जाता है कि छोटे एक सता का चेत्रपल माले देंगे यहां कितना पार जाएगा छे चंके 36 हो जाएगा फिसके बाद छे दुना बारा छे पंचे तीसा जाएगा तो इसका मतलब 625 किसका वर गया है तो पचीस कवर गया है इसका मतलब बड़ा एक अमान कितना आगे दोस्तों 25 सेंटीमिंटर और छोटे गनके एक सता इसी तरीके से और भी जो कोशन आपके दिए जाएंगे उन सबी कोस्नों को आप पासानी से लगा सकते हैं आप इसी का हम क्या देखेंगे तीसरा पॉइंट देखेंगे तो आए तीसरे टाइप कोश्चन थोड़ा सा और गठीन है अगर इसको पढ़े नहीं रहते हैं इस्टूटेंट पित कोश्चन आता है तो छोड़ देखते हैं कि आपका थोड़ा सा बैंकिंग टापिक्स में ब करना है तो यहां पर आपको करना क्या है कि 144 रुपए अधिक मजदूरी प्राफ्त होती है तो आपको सिर्फ यहीं चीज करना है कि 64 झोटे बादो सब्सक्राइब करना क्या होता है आपका सब्सक्राइब यह बराबर्द जोटा तोसक्त आइए और उसी तरीके से हां को देखेंगे दूसरी इस्तिति में क्या दिया हुआ है यहां पांसो बारा दे दिया है और यहां पर यहां पर कितना आएगा यहां यहां पर यहां पर यहां पर स्टिति में अगर देखेंगे कि पहली इस्तिती में कुल कटिंग कि um करते हैं तो three x minus one मैंने बताया तो three x का मतलब 4 वैसे एक तीन तुरिप का नौ बार है नौ बार क्लियर है अब उसके बाद पहें दूसरी इस्थिति में कटिंग क्या निकल कि आएगी तो दूसरी इस्थिति में कटिंगर निकालेंगी इसने कितनी बार काट रहा है दोस्तों बारा बार जादा काट रहा है तो आप लोग कहें कि बारा अधीक काटने की जो मजदूरी है कितना है 144 रूबिया अधिक प्रüst्लिक करता है तो क्षिनका निकालेंगे कि रूपए सदे इसी प्रासेस पर हम थोड़ा सा और पॉस्टन इड़ों देख लेते हैं आए देखते हैं तो आप देख रहे हैं कि 343 किसका घं है तो साथ का क्यूब है यहां पर आप लिखेंगे पहली स्थिति में जो यक समन आ रहा है साथ और 1000 किसका क्यूब है तो इसका मतलब यहां पर सब्सक्राइब कितना आजा रहा है तस आपको घं मूल लेना है पर एक घटा कर तीन मुना कर देना है तो पहली स्थिति में क्या हो जाए कि पहली कटिंग की बात अगर आप कहेंगे तो कहेंगे तो सब्सक्राइब कर दोसरी कटिंग देखना चाहेंगे तो दूसरी इस्तिती में कटिंगे तो डूसरी स्तिती में काटना चाहिए था तो कितना ज्यादा कड़िया है तो तो आठारा नौ सत्ताइस नौ अधी काटने की मजदूरी कितना दिया हुआ है 216 इसका मतलब नौ दूना अठारा नौ चब 36 चोबिस एक बार कटिंग की मजदूरी कितना रहा है आपका 24 आ रहा है तो टोटल पहरी बार में अठारा कटिंग करना था तो अठारा बार कटिंग का मजदूरी कितना हो जाएगा इसका मतलब और 60 में लगा सकते हैं किस तरीके से लगाएंगे आप कहेंगे 300 किसका क्यूर् Gillet क्यूब क्यों साथ का क्यूर्ग है, तिसका मतलब टोटल कटिंग की उसको 216 रुपय ज्यादा मिल लगा है तो एक बार काटने की मजदोरी हमारी निकल के आप इतनी गई 24 रुपय है अब हमको वास्तिक मजदोरी बताना है इसी अठारा करेंगे तो 432 रुपय आ जाएगा तो इसमें का कोशन आप लगा लेंगे आप थोड़ा से इसी से करेंड कर आप चीश सेंटीमीटर को फोस घं को पांच सेंटीमीटर के चोटे-चोटे घंव में प्राप्त करने के लिए खुल कितनी बार कटना होगा तो टोटम मांबर आफ कटिंग बताना है यक्स बराबर अगर यहां पर बड़े घं के बोजा की माद दिया हो और चोट पांच का करेंगे तो पांच का क्यों करेंगे ते cm3 का आखें धान के थो में ले मैं बड़ाबर कि अक् worth लेकिन आपको इतला लंबा खीशने की जरुवत नहीं है आप कहेंगे ने बार चोटा है तो हमें यह इसा बराबा क्या हो जाता है बड़ा बटे चोटा एंगा इसका मतलब बटे घंचे बुजाकि मां और उसके बटे में छोटे में जी बुजाकि मां तो उससे आप लगाए चोपषेश्टे को निएक देंगे तो क्या दोस्तों निकल के आएगा हमारा इसकी बहलू निकल निकल का रिखेंगी तो कुलराबर क्या क्या दिखेंगी हम TRI जैसे दोस्तों आपका दिया हुआ इस तरीकी कभी पेपर कोशन कापी पूइछा जाता है प्रतित करने के लिए दिया गया वहां प्रत्य कटाई के लिए 6 रुपई लेता है एक बार कटिंग करता है तो 6 रुपई लेता है उस घहन को काटने के लिए ब्यक rasa उसको प्राप्त हुआ है और छोटे जोटे चोटने चोटे और में काटा है उसकी कुल संख्या वताना है तो हम पहले लिखेंगे यहां पर कुल कटिंग की बात करेंगे तो कुल पैसा बटेने एक कटाई का पैसा है तो इसको करते हैं और तो के लिए उसको छेव्शा अंचाता है तो आपको मैंने पीछे भी यही बता है कुल गनों की संख्या यह बराबर एक स्क्यूब होता है यह तो बता है यह बराबर हम प्रहेंगे छे कप्यूब कर देंगे तो 216 चोटे चोटे गनों में उस ब्रेक्टी ने उस बड़े गन को काटा है उसको 90 रुपिया प्राथ एक भी कोशन आपके फसेंगे नहीं मैंने कुछ एक्ष्टा ही बता दिया है कई किताबों में आप देखें कोशन मिलेंगे तो नार्मानी कोशन दिये गए हैं अगर आप सभी लोगों को वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइफ जरूर कर दीजेगा एक कमेंट जरूर कर द कर दो